नमस्कार, बोल्सकाई में आप सभी का स्वागत है हिंदू धर्म में सावन के महिने का खास महत्व होता है 25 जुलाई से सावन का महिना शुरू होने वाला है इस महिने में लोग भगवान शिव के लिए व्रत रखते हैं कुवारी लड़किया भगवान शिव का व्रत करती हैं ताकि उन्हें मन्चाहा वर मिले वहीं सुहागे नोड़तें पती के अच्छी सेहत वे लंबी उम्र के लिए व्रत रखती हैं ऐसे में अगर आप भी सावन वरत रखने जा रही हैं तो आपको कुछ नियमों का पालन करना होगा शिवलिंग को छूने से माता पार्वती नराज हो जाती हैं इसलिए महिलाओ को शिवलिंग को हाथ लगाने के मनाई होती है मगर ऐसा नहीं है कि महिलाएं शिवलिंग की पूजा नहीं कर सकती महिलाओं को बाल खुले नहीं छोडने चाहिए क्योंकि इससे घर में नकारात्मक उरजा आती है शास्त्रों में भी जिक्र है कि विभा के दोरान माता सीता की माने उन्हें हमेशा बाल बांदे रखने को कहा था भागवान शिव को हल्दी लगाना अशुब माना जाता है पूजा में शिव भागवान को भांग, धतूरा, बेलपत्र, सफेद, फूल, शेहद, फल आधी चड़ाएं मासिक धर्म के दोरान महिलाएं शिवलिंग की पूजा ना करें क्योंकि ऐसा करना वर्जित माना जाता है वही वरत रखने वालों को काले कपड़े नहीं पैनने चाहिए, इससे नकारात्मक उठजा भड़ती है साथी वरत रखने वाली कोई भी महिला इस दिन एक काली चीज का सेवन ना करी साथी सावन सोंवार के वरत में महिलाएं कोई भी ऐसा काम ना करें जिससे भगवान शिव रूस्ट हो जाएं इस वीडियो में फिलाल इतना ही इसी तरह की तमाम जानकारियों के लिए जुड़े रहें बोल्सकाई के साथ